कि अगर धर्म परिवर्तन या फिर कन्वर्जन के मैटर्स को नहीं रोका जाएगा तो इस तरीके से जो आपकी मेजोरिटी है वो माइनॉरिटी बन जाएगी और माइनॉरिटी आपकी मेजोरिटी बन जाएगी। तो इसी बात को लेकर के supremeCourt ने इस बात को ऐतराज जताते हुए जो है कहा है कि हाई कोर्ट की ये टिप्पणी पूरी तरीके से गलत है और धर्म के ऊपर हाई कोर्ट को कोई भी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। उनका जो डोमेन है कि किस व्यक्ति को बेल पर छोड़ना है, किस व्यक्ति को बेल डिनाई करना है।
मसीह में मेरे प्रियो, आप सभी को जय मसीह की। मेरे प्रियो, हम मसीही भाई बहनों के लिए देश की सबसे बड़ी अदालत से खुशखबरी सामने निकल कर आ रही है मेरे प्रियो, इसलिए आपको इस खुशखबरी को सुनना बहुत ज़रूरी है मेरे प्रियो। इस वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहिएगा ताकि वो जो खुशखबरी है हम आपको बता सकें। मेरे प्रिय, आप जानते हैं हमारा भारत देश एक धर्मनिरपेक्ष देश है और इस भारत देश में हर एक वर्गों के लोग पाए जाते हैं। कई बोली बोली जाती है, कई भाषाएं बोली जाती है। और मेरे प्रियो, आप जानते हैं हमारे भारत देश के संविधान को लिखने वाले बाबा साहब अंबेडकर जी ने संविधान में ये लिखा और ये आज़ादी हर एक मनुष्य को दी कि हर एक वर्ग के लोग किसी भी धर्म का प्रचार और प्रसार कर सकता है और अपनी सुइच्छा के अनुसार किसी भी धर्म के देवी देवताओं को पूज सकता है। मेरे प्रियो, उन्होंने ये भी बताया कि अगर कोई जबरन धर्म परिवर्तन करता है तो ये गैर कानूनी है, उन्होंने ये भी लिखा। और मेरे प्रियो, आप जानते हैं कि सुइच्छा से किसी धर्म को मानना या किसी धर्म में अपनी आस्था रखना ये संविधान के खिलाफ में नहीं है। मैं चाहता हूं कि आप इस न्यूज़ को सुनिएगा, उसके बाद में हम बात करते हैं।
हेलो दोस्तों, welcome back to our channel Study IQ Judiciary. मैं अपूर्व शर्मा स्वागत करता हूं स्टडी आईक्यू के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। और आज हम बात करने वाले हैं honourable supremeCourt of India के एक लैंडमार्क जजमेंट के बारे में। Honourable supremeCourt of India ने इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो टिप्पणी थी उस पर ऐतराज जताते हुए बोला है कि अगर कोई भी रिलीजियस कन्वर्जन में व्यक्ति इन्वॉल्व है तो आप उसके बेल को डिनाई कर सकते हैं, लेकिन उस पर इस तरीके की टिप्पणी करना कि अगर भारत में आपके रिलीजियस कन्वर्जन्स को नहीं रोका गया तो जो आपके बहुमूलिक संख्या है, मतलब आपके जो माइनॉरिटीज हैं वो मेजॉरिटीज बन जाएंगे और मेजॉरिटीज जो है आपके माइनॉरिटीज बन जाएंगे। ऐसा बयान जो है आपके एक केस की सुनवाई करते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट के सिंगल जजेस बेंच ने दिया था।
और उसी चीज को लेकर के ऑनरेबल supremeCourt ने यहाँ पर इस चीज को पूरी तरीके से क्रिटिसाइज किया है। supremeCourt ने कहा कि आर्टिकल 25 के अकॉर्डिंग किसी भी व्यक्ति को अपने धर्म को जो है प्रैक्टिस करने का, प्रपोगेट करने का और जो है उसको अपनाने का और पूरी तरीके से अधिकार है, लेकिन यहाँ पर कोई एक व्यक्ति जो है दूसरे व्यक्ति को धर्म परिवर्तन करने के लिए पूरी तरीके से कोई भी फोर्स नहीं कर सकता और ना ही जो है इन पूरी तरीके से इन भी किसी इस तरीके की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो सकता है। ये मैटर है हमारे जो है यूपी का, यूपी के एक गांव के कुछ लोगों को उसका भाई और जो है गांव के कुछ लोगों को एक व्यक्ति का भाई और उसके कुछ गांव के लोगों को दिल्ली लेकर आता है और वो ये कहते हैं कि वहां पर जो है धर्म के प्रचार प्रसार के लिए जा रहे हैं और दिल्ली चलिए। जब वो दिल्ली आते हैं तो उनको यहाँ पर क्या किया जाता है, क्रिश्चियनिटी के अंदर पूरी तरीके से परिवर्तित कर दिया जाता है। और फिर वो सारे लोग मिलकर के जो है क्या करते हैं, जब ये मैटर पूरी तरीके से यूपी के, अ, गांव, उस गांव के अदर लोगों को पता लगता है तो वो पुलिस प्रशासन को इसकी बताते हैं। और फिर आपके यूपी में जो आपका जो है क्या कहते हैं कन्वर्जन वाला एक्ट है, उस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या किया जाता है, पूरी प्रक्रिया को अपनाया जाता है और पुलिस उन लोगों को क्या करती है, उन लोगों को जेल में डाल देती है। इसके बाद वो जो है इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंचते हैं और इलाहाबाद हाईकोर्ट में आकर के अपनी बेल को जो है मांगते हैं। तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि यूपी कन्वर्जन 2021 का जो एक्ट है उसके अकॉर्डिंग उनकी बेल को डिनाई कर दिया जाता है, लेकिन बेल डिनाई करने का अधिकार आपके हाईकोर्ट का है। लेकिन हाईकोर्ट यहां पर एक रिमार्क देता है कि अगर धर्म परिवर्तन या फिर कन्वर्जन के मैटर्स को नहीं रोका जाएगा तो इस तरीके से जो आपकी मेजॉरिटी है वो माइनॉरिटी बन जाएगी और माइनॉरिटी आपकी मेजॉरिटी बन जाएगी। तो इसी बात को लेकर के supremeCourt ने इस बात को ऐतराज जताते हुए जो है कहा है कि हाईकोर्ट की ये टिप्पणी पूरी तरीके से गलत है और धर्म के ऊपर हाईकोर्ट को कोई भी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। उनका जो डोमेन है कि किस व्यक्ति को बेल पर छोड़ना है, किस व्यक्ति को बेल डिनाई करना है।
धर्म वैसे तो हर इंसान की निजी आस्था का विषय है, जो जिस परिवार में पैदा होता है या तो वो उस धर्म को मानता है या फिर आगे चलकर वो अपनी इच्छा से दूसरे धर्म को अपनाता है। देश के संविधान का आर्टिकल 25 किसी भी धर्म को कबूल करने, उसका पालन करने और उसका प्रचार प्रसार करने की आजादी हमें देता है।
जिस प्रकार आपने इस न्यूज को सुना, जो कि किस प्रकार देश के सबसे बड़ी अदालत ने, कोर्ट ने जो धर्मांतरण के खिलाफ में जो सख्त टिप्पणियां थी उसको हटाया। मेरे प्रियो, जैसे कि मैंने बोला कि जो जबरन धर्म परिवर्तन करता है वो सचमुच में गैरकानूनी है, लेकिन हमारे भारत देश में जो अपने आप को धर्म के ठेकेदार समझते हैं अगर कोई भी जन सुइच्छा से प्रार्थना करते हैं या प्रार्थनाओं में जाते हैं तो ये लोग धर्मांतरण का आरोप लगाते हैं और वो भी जबरन धर्मांतरण का आरोप लगाते हैं। मेरे प्रियो, जबरन का मतलब होता है कि किसी को तलवार के नोक पर, बंदूक के नोक पर, लाठी के नोक पर उसको दबाव डालना और उसके साथ जबरदस्ती करना, अगर तुम मेरे धर्म को नहीं मानोगे तो हम तुम्हारे साथ ऐसा करेंगे वैसा करेंगे। अगर वो ऐसा करते हैं तो वो होता है जबरन धर्म परिवर्तन। लेकिन आप जानते हैं मसीही लोग किसी के ऊपर दबाव नहीं डालते हैं और ना ही किसी के ऊपर जबरन धर्म परिवर्तन करते हैं। हाँ, संविधान कहता है कि तुम अपने धर्म का प्रचार और प्रसार कर सकते हो, इसलिए संविधान के तहत में रहकर मसीही लोग सब लोगों को सुसमाचार का प्रचार करते हैं। और अधिकांश जो धर्म के ठेकेदार रहते हैं वो ये कहते हैं कि हमारे आदिवासी भोले भाले लोगों का धर्मांतरण, उनका ब्रेन वॉश कर रहे हैं। तो मैं इनको ये भी बताना चाहता हूं कि मसीह लोग सिर्फ आदिवासी भाई बहनों के बीच में जाकर प्रचार और प्रसार नहीं करते हैं, वो पृथ्वी के छोर तक जाकर प्रभु परमेश्वर के वचनों का प्रचार करते हैं। चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो हिंदू हो, किसी भी वर्ग में हो, वे जाकर मसीह यीशु का प्रचार और प्रसार करते हैं। मैं उन धर्म ठेकेदारों को बोलना चाहता हूं जो धर्म की आड़ में गुंडागर्दी करते हैं और लड़ाई झगड़ा करते हैं। मैं उनसे ये कहना चाहता हूं कि हमारे भारत देश में बहुत सारे ऐसे ऊंचे पद वाले मनुष्य हैं और जो कि प्रभु यीशु मसीह को फॉलो करते हैं। मेरे प्रियो, मामला क्या है कि एक कैलाश भाई हैं जिन्होंने कई लोगों को मीटिंग में ले जा रहे थे और ये धर्म के ठेकेदार वहां पर जाकर उनको रोका कि तुम कहाँ ले जा रहे हैं इन लोगों को और धर्मांतरण क्यों कर रहे हैं। ऐसा करके उसके ऊपर केस दर्ज हुआ था और उत्तर प्रदेश की जो हाईकोर्ट उसने ये फैसला किया था कि अगर इस प्रकार की गतिविधियां और होती गई तो जो बहुसंख्यक लोग हैं वो अल्पसंख्यक में हो जाएंगे। मेरे प्रिय, मैं आपको बताना चाहता हूं जो धर्म के गुरु बन बैठे हैं और धर्म के ठेकेदार बन बैठे हैं, उन्हें सबसे ज़्यादा यही डर सताया जा रहा है कि जो लोगों के बीच में हम जाते हैं, जो हमारी सुनते हैं, वे लोग धीरे-धीरे सुनना बंद कर देंगे, सब मसीह यीशु को फॉलो करने लगेंगे।
क्योंकि मेरे प्रियो, ये जहां पर भी जाते हैं दूसरे वर्ग के लोगों को, अल्पसंख्यक लोगों को प्रति जहर ही उगलते हैं और कहते हैं ईसाई लोग धर्मांतरण करते हैं, ईसाई लोग लालच देते हैं, ईसाई लोग ऐसा करते हैं, ईसाई लोग वैसा करते हैं। क्योंकि इनको खुद तो अच्छी शिक्षा देना आता नहीं और जो अच्छी शिक्षा देते हैं उनके बीच में उनके प्रति जहर उगलते हैं और उनके प्रति लड़ाई झगड़ा पैदा करवा देते हैं। तो इनको यही डर है कि धीरे-धीरे जो हमारा बिजनेस हमने खोला है वो बंद हो जाएगा। क्योंकि आप जान रहे हैं मेरे प्रियो, इस समय में हमारे भारत देश में बच्चे बच्चा बाबा बनने के फिराक में है और आप यूट्यूब में देख सकते हैं कैसे कैसे बाबा लोग हैं जो कि दुकान खोल के रखा है। उस समय में पढ़ाई करना चाहिए, लेकिन पढ़ाई नहीं बल्कि बाबा बन के दूसरों को ज्ञान बांट रहे हैं। उनको पता है कि बाबा बनने से लोग हमारी सुनेंगे और मोटा-मोटा रकम मिलेगा, इसलिए लोग इस प्रकार बाबा बन रहे हैं और उन्हें डर है कि ये मसीह यीशु को ज़्यादा फॉलो ना करने लगे, इसलिए आए दिन धर्मांतरण का आरोप लगाते हैं। लेकिन supremeCourt ने इसको भी नामंजूरी दे दी है कि जो सख्त कार्रवाई होती थी, जो जमानत नहीं मिलती थी, supremeCourt ने कहा कि जमानत मिलेगी और उनको हम छोड़ेंगे भी। और उस भाई को, कैलाश भाई को supremeCourt ने जमानत देकर उसको छोड़ दिया, जो कि पिछले साल से जेल के अंदर थे।